वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पेश करेंगी। इसे interim Budget यानी अंतरिम बजट कहा जा रहा है क्योंकि इस साल लोकसभा चुनाव 2024 में है। तो इस बार तमाम देश के जो किसान हैं, चाहे देश के युवा हैं या फिर देश के कारोबारी हैं, वो बजट से क्या उम्मीदें कर रहे हैं। अपने इस खास पेशकश में दिन भर हम अलग अलग सेक्टर से आपको रूबरू कराएंगे कि किसकी क्या उम्मीदें हैं, लेकिन इस आधे अगले आधे घंटे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि देश के उद्योगपति, कारोबारी, कारपोरेटर्स जो हैं इस बजट से क्या उम्मीदें लगाकर बैठे हुए हैं। शुरुआत मैं कमरुद्दीन साहब आपसे ही करता हूं क्योंकि सरकार का इस बार ये अंतरिम बजट है और उद्योग जगत को काफी उम्मीदें हैं क्योंकि सरकार से बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं। तीन ट्रिलियन इकॉनमी, दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था, लेकिन अब भी कहा जा रहा है कि देश में उद्योग जगत को बूस्टअप करने के लिए अब भी कई ऐसी योजनाएं हैं, कई राहत हैं, छूट हैं जिसकी उम्मीदें तमाम उद्योग जगत कर रहा है। आप अपनी इंडस्ट्री के लिहाज से क्या उम्मीदें कर रहे हैं इस बजट से?
देखो, हम सर्वोकॉन सिस्टम्स लिमिटेड से कमरुद्दीन आप सभी के लिए बहुत नमस्कार और उम्मीद करते हुए करते हैं कि ये जो बजट आएगा, क्योंकि जैसे अभी आपने बताया कि ये चुनावी साल है, तो नो डाउट ये बहुत अच्छा बजट आएगा और इसी की हम लोगों को उम्मीद है। और हमारी इंडस्ट्री से रिलेटेड जैसे अभी हमारे माननीय मोदी साहब ने अभी अनाउंस किया है कि कम से कम एक करोड़ घरों में सोलर सिस्टम लगाए जाएंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है, जिससे क्या पूरी इंडस्ट्री को बूस्टअप मिलेगा। नया सेटअप है, क्योंकि अभी हमारे यहाँ सोलर की बहुत ज़रूरत है और हर घर में सोलर लगना चाहिए। तो इसलिए जो प्रधानमंत्री जी की ये पहल है, बहुत अच्छी पहल है, इसका सभी लोगों ने इसका बहुत स्वागत किया है और आने वाले टाइम में इससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। तो इसके साथ ही चूँकि चुनाव का दौर है और साथ में ये बजट आ रहा है, तो इसमें हम यही गुजारिश करेंगे कि इसके अंदर कुछ अगर थोड़ा टैक्स में को और रियायत हो जाए तो और ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होगा। जैसे अभी जो टैक्स आ रहा है बारह तेरह परसेंट के आसपास सोलर में बैठता है, तो ये अगर पाँच परसेंट हो जाए तो हम समझते हैं कि इसके लिए और ज़्यादा आम लोगों को फ़ायदा होगा, क्योंकि मैक्सिमम ये एंड यूजर के यहाँ लगेगा तो उनके लिए कहीं ना कहीं रियायत रहेगी। तो ये मेरी एक सरकार से गुजारिश है कि इसके ऊपर टैक्स के लिए सोलर पे ज़रूर इसके लिए ध्यान दिया जाए। इसके साथ साथ जैसे अभी बैटरीज है, इसी से जुड़ा हुआ सवाल है कि अभी जैसे इन्वर्टर्स में सोलर इन्वर्टर लग रहे हैं, घरों में बैटरीज लगती हैं, तो अभी बैटरी पे भी जो टैक्स है वो भी अट्ठाईस परसेंट के आसपास है, तो इसमें भी अगर कुछ रियायत दी जाए तो उसका भी काफ़ी फ़ायदा होगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आम गाँव देहात में जहाँ भी वोल्टेज बिजली की परेशानी है, लाइट वहाँ चली जाती है, तो वहाँ सोलर एक बहुत अच्छा जरिया है और हर घर की ज़रूरत है। तो इसमें हमें यही गुजारिश है कि इसको कम से कम जो है इस पर ध्यान देना चाहिए और इसका कम से कम जो है टैक्स इस पर लगना चाहिए, जिससे आम आदमी को इसका बहुत फ़ायदा होगा।
कमरुद्दीन साहब, एक और मेरा सवाल था, क्योंकि ये, ये तो हुई टैक्स में छूट के बाद, लेकिन अभी हम देश के राजनीतिक माहौल को देखें, तमाम चाहे सरकारें हो, राज्य सरकारें हो, केंद्र सरकार हो, हर तरफ मुफ्त बिजली, क्योंकि आप इसी फील्ड से जुड़े हुए हैं, मुफ्त बिजली दे देंगे, हम मुफ्त ये कर देंगे।
हम्म, हम्म। जी जी जी।
लेकिन अब ये जो सोच चल रही है, दिल्ली सरकार ने खुद घोषणा की है कि लोग अपने घरों के अंदर अब सोलर पैनल लगाएं।
जी जी जी। हम्म हम्म।
सरकार ने खुद घोषणा की है कि करोड़ों लोगों के घर पे हम सोलर पैनल लगाएंगे, ये तमाम घोषणाएं हो चुकी हैं, तो ये देश के लिए जो फ्री बिजली वाला फंडा है, ये जो छूट दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है, इसे आप किस तरह से देखें एज इंडस्ट्रियलिस्ट?
नहीं, ये अच्छी पहल है। जैसे अभी दिल्ली सरकार ने भी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी अभी उद्घाटन घोषणा की है कि हर एक को अपने घरों पे सोलर लगाएंगे तो चौबीस हज़ार रुपये करीब करीब साल का फ़ायदा होगा। तो ये हर घर के लिए लगा रहे हैं, तो ये छोटे मोटे लोगों के लिए दो हज़ार तीन हज़ार रुपये महीने का मिनिमम फ़ायदा हो जाएगा और उनकी छत खाली रहती है तो इसमें वो सब्सिडी भी दे रहे हैं और छूट भी देंगे। तो ये अच्छी पहल है। इसी तरह हर सरकार को करना चाहिए, क्योंकि अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया है तो स्टेट गवर्नमेंट भी अपने लेवल से उसको करेंगे और वो लोग भी हम कह रहे हैं कि टैक्स में वो भी छूट दें तो बात ज़्यादा अच्छा होगा कि आम आम, आम पब्लिक को इसका फ़ायदा होना चाहिए। जैसे गांव देहात में अभी बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब है, वहाँ भी वोल्टेज की प्रॉब्लम रहती है, तो अगर सोलर हमारे यहाँ लगेंगे सिस्टम में तो काफ़ी अच्छा होगा, इसमें बचत भी आएगी, देश की भी बिजली बचेगी और एक बर्डन जो है ना बिजली का वो भी काफ़ी कम होगा अगर सोलर प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा लगाए जाएंगे। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं कि अभी हमारे यहाँ जो और बड़े बड़े प्लांट हैं वो भी सब सोलर पर चल रहे हैं, तो ये दो साल ढाई साल में ये करीब करीब पूरा सारा पैसा निकल जा रहा है, प्लस आपको इनकम टैक्स से भी रिबेट मिलती है। तो ये बहुत अच्छी पहल है और इस पर
यानी बिजली भी फ्री मिलती है और साथ में आ, आ, आम आदमी की इनकम भी जो हो रही है, जो जिस तरह की योजनाएं अब कहा जा रहा है।
टैक्सेज में हाँ बिल्कुल, उसमें आम आदमी को भी फ़ायदा होगा और साथ में टैक्स में भी छूट मिल रही है इसके लिए।
ठीक है। अब।